इसे कई स्थान होते हैं जहांपर नकारात्मक शक्तियां यानि भूत प्रेत अपना घर बना लेते हैं इन स्थानों को वास्तु शाष्तर में शुब नहीं माना जाता है इन जगहों पर रहने से वास्तु दोश उत्पन्न होता है और घर में हमेशा परेशानियां और कलेश बनी रहती है चलिए आज हम आपको बताते हैं ऐसे स्थान जहांपर वास्तु के अनुसार नकारात्मक शक्तियां अपना घर बना लेती है नमस्कार दोस्तो वेलकम बैक टू दे चैनल महाशक्तिशाली टोटके दोस्तो अब हम आपको बताएंगे कि कब, क्या, कहां और कैसे करना है कुछ ऐसे टोटके, कुछ ऐसे उपाए जो आपके जीवन की हर तरह की परेशानियों का समाधान कर देगा और आज इसी सलसले में हम आपको बताएंगे कुछ ऐसे जगाहों के बारे में जहां शाश्तरों के अनुसार भूतों का डेरा होता है आईए शुरू करते हैं जिस स्थान पर 43 दिन तक सूर्य की किरुनों का संचालन ना हो तथा घर की दिवारों पर नमी के कारण सीलन आ गई हो इसके साथ ही घर में हवा संचालित ना होने से दुरगंद आती हो ऐसे स्थान पर भूत प्रेट निवास करते हैं वास्तु शाष्क्र में ऐसे स्थान को अशुब माना जाता है जिस जमीन पर पूरवजों का मरघट स्थान हो तथा उस जगह पर कोई व्यक्ति अपना घर बना ले तो वहां नकारात्मक शक्तियां अपना स्थान बना लेती है वास्तु के अनुसार ऐसी जगह पर घर बनाना शुब नहीं माना जाता पीपल अथवा बर्गत को काट कर घर बनाया गया हो ऐसी जगह को नकारात्मक शक्तियां हमेशा घेरे रहती है अतहा घर खरीदने से पहले ये पता कर लेना चाहिए कि उस थान पर पहले पीपल या बर्गत का पेड़ तो नहीं था जो घर किसी कॉलनी अथवा सडक का आकरी घर हो और जिसके आगे जाकर रास्ता समाप्त हो जाता हो वहाँ पर भी नकारात्मक शक्तियां का वास होता है जब किसी घर में पूर्व से सूर्य की किरनों को प्रवेश करने में बाधा उत्पन होती हो और उत्तर पश्चिम दिशा से वायू का संचालन बंध हो जाए ऐसे में उस स्थान पर वास्तु दोश उत्पन्न हो जाता है और नकारात्मक शक्तियां से वो स्थान घर जाता है उत्तर पूर्व दिशा से जल का स्थान दूशित हो जाए देव स्थान या घर का मंदिर दूशित हो जाए तो उन जगहों पर नकारात्मक शक्तियों का वास हो जाता है तथा भूत प्रेत अपना बसेरा बना लिते हैं। दोस्तों ऐसे स्थानों से दूर रहकर आप भूतों के डेरे से दूर रह सकते हैं। अगर आप पहली बार देख रहे हैं वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। हमसे जुड़े रहे और भी ऐसे अनोखे टोटके के लिए देखते रहे हैं। महाशक्तिशाली टोटके।